देखिए, English literature में होता है आपका हामार्टिया। तो इस वीडियो में हामार्टिया का क्या कंसेप्ट है इंग्लिश और हिंदी दोनों में समझेंगे। आम बोलचाल में हामार्टिया किस तरह से हम यूज कर सकते हैं और English literature में हामार्टिया का किस तरह से प्रयोग होता है, दोनों में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Welcome to English Educare desk, आपका English Educare desk पे स्वागत है। क्या है यह हामार्टिया? देखिए, हामार्टिया जो है एक literary device है या फिर एक एलिमेंट ऑफ ट्रेजेडी, मतलब ट्रेजेडी में एक एलिमेंट है, मूल तत्व है, जरूरी चीज है जो जिसको ट्रेजेडी बनाती है हामार्टिया। या फिर आप ये बोलिए a word of literary criticism. Literature में, साहित्य में क्रिटिसाइज करने के लिए बैठे बैठाए एक वर्ड दे दिया गया है हामार्टिया। तो वो किस तरह से है वो आगे हम लिटरेचर में भी समझेंगे कि किस तरह से हामार्टिया एक लिटरेरी क्रिटिसिज्म वर्ड है। तो ये सारे के सारे जो हैं ये English literature के पार्ट्स हैं हामार्टिया, और ये सारे जो चीज़ भी मैंने बताया, element of tragedy, literary criticism. तो चलिए इसको डिटेल से समझते हैं। सबसे पहले इसका टर्म डेफिनेशन देख लेते हैं, हामार्टिया को कहाँ से लिया गया है। देखिए, जो हामार्टिया टर्म है ये ग्रीक शब्द या ग्रीक वर्ब से लिया गया है हमारटेनिन से, जिसका मतलब होता है to miss the mark. Miss का मतलब होता है नाकाम होना। तो to miss the mark, fail to hit the target, मतलब जो निशाना है उसको ना मार करके उस चूक जाना, मिस कर जाना, वो हामार्टिया है। या फिर टू एरर मतलब गलती करना। अब वो किस टाइप से गलती करना हामार्टिया बोला जाता है वो आगे हम इसको समझेंगे। तो कुल मिलाकर के आप ये समझिए कि हामार्टिया जो है इट इज द फॉल्ट, ये गलती है, फेलर नाकामी है, गिल्ट खता है, सिन गुनाह है। मतलब कि वो ऐसा गुनाह खता है, गलती है कि इंसान जो है अपने मकसद में नाकाम हो जाता है, मतलब ये खता गुनाह करने की वजह से। मतलब यह है कि वक्त पर सही एक्शन ना लेने की वजह से अपने मकसद में नाकाम होने की स्थिति को हम हामार्टिया बोलते हैं, राइट। तो चलिए अब हम थोड़ा डिटेल से समझते हैं इसको English literature में। देखिए, हामार्टिया जो है ये टर्म जो है सबसे पहले अरिस्टोटल ने अपने बुक पोएटिक्स में यूज किया था with the reference to the ancient Greek tragedy. क्या मतलब हुआ इसका कि हामार्टिया जो टर्म है ये ग्रीक ट्रेजेडी या फिर आप ट्रेजेडी से रिलेटेड है। ग्रीक अगर हटा दें, ट्रेजेडी अगर कोई भी है तो हामार्टिया का होना उसमें जरूरी है। ट्रेजेडी में अगर हामार्टिया ना हो तो वो ट्रेजेडी, ट्रेजेडी नहीं कहलाएगा। कुल मिलाकर के आप यह समझिए कि इंटरलिंक्ड है, ट्रेजेडी और हामार्टिया एक दूसरे से लिंक्ड है, तो इसको समझना बहुत ही जरूरी है। तो लिटरेचर में क्या है कि इट इज एन एरर, ये गलती है, या फिर फ्लॉ, फ्लॉ का मतलब भी वही होता है, गलती है, और मिस्टेक गलती है, मतलब ये गलती है, गलती है दैट लीड्स टू प्रोटागोनिस्ट, जो मेन कैरेक्टर है उनको ले जाता है गर्द की तरफ, डाउनफॉल की तरफ, तो वो ट्रेजेडी हो जाती है। वो कैसी ट्रेजेडी है? तो वो ट्रेजिक हीरो कहलाने लगता है, मतलब जो मेन कैरेक्टर है वो ट्रेजिक हीरो या ट्रेजिक हीरोइन कहलाने लगता है हामार्टिया की वजह से। थोड़ा डिटेल से और समझते हैं तो इसको एग्जाम्पल से देखेंगे कि शेक्सपियर की एक ट्रेजेडी ही है हैमलेट, कि इसमें जो ट्रेजिक हीरो, मतलब पता ही है कि हैमलेट के फादर को जो है उनके चचा ने धोखे से वो कर दिया था, मार दिया था, उसकी मदर भी उसमें शामिल थी। तो हैमलेट बदला लेना चाहता है अपने चचा से, तो हैमलेट जो है वक्त पर उसने आ, अपने चचा को नहीं मारा, मतलब उनसे चचा से बदला नहीं लिया, चचा को नहीं मारा और टाल मटोल करता रहा। मतलब हैमलेट्स प्रोक्रास्टिनेशन लीड हिम, मतलब उनको ले गया टू द डाउनफॉल, गर्द की तरफ, and to be the story, और स्टोरी को और कैरेक्टर को ट्रेजिक बना दिया। अगर हैमलेट जो है अगर टाइम पर मार देते अपने अंकल को तो हो जाती हैप्पी एंडिंग, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। लास्ट में उन्होंने मारा और उस टाइम उस वक्त मारा कि जबकि वो खुद भी मर गए। तो खुद मर जाने की वजह से जो है वो जो कहानी जो है ट्रेजिक हो गई और वो खुद एक ट्रेजिक हीरो बन गया। ठीक है, तो वही आपका हामार्टिया है। हामार्टिया का मतलब गलती है, सही वक्त पर सही फैसला ना करना, वो हामार्टिया है। और उस सही वक्त पर सही फैसला ना करने की वजह से जो डाउनफॉल हो जाता है प्रोटागोनिस्ट का और ट्रेजिक हीरो बन जाता है, वो आपका हामार्टिया है। ठीक है, लास्ट में आप ये समझिए कि हामार्टिया जो है एक, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि लिटरेरी टर्म है या लिटरेरी क्रिटिसिज्म है, कि एक मौका देता है ड्रामा को या ट्रेजेडी को देखने वाले के लिए या पढ़ने वाले के लिए कि वो फिर आपस में गुफ्तगू करते हैं कि भाई अगर हैमलेट ऐसा कर लेता तो फिर आ, ऐसा नहीं होता। तो जाहिर सी बात है कि उसको ट्रेजेडी बनना था, मतलब उस कहानी को, उस ड्रामा को ट्रेजेडी के कैटेगरी में आना था, तो इसलिए हैमलेट को उसमें मरना ही मरना था, तो इसलिए वो ट्रेजेडी कहलाई। अदरवाइज वो उसका अगर हैप्पी एंडिंग हो जाती तो वो ट्रेजेडी नहीं कहलाती। तो कुल मिलाकर के आप ये कहिए कि हामार्टिया जो है एक फ्लॉ है, एक गलती है प्रोटागोनिस्ट का, और उस गलती की वजह से जो स्टोरी, ड्रामा के जो स्टोरी है वो ट्रेजेडी हो जाती है। और ट्रेजेडी को मतलब हामार्टिया को दूसरे वर्ड में आप ट्रेजिक फ्लॉ भी बोल सकते हैं या फैटल फ्लॉ बोल सकते हैं या एरर ऑफ जजमेंट बोल सकते हैं। मतलब सही वक्त पर सही फैसला ना करना या गलत फैसला कर देने को हामार्टिया बोलते हैं। ठीक है, तो उम्मीद आपने हामार्टिया शब्द को English literature में और आम बोलचाल में भी अच्छी तरह से एग्जाम्पल के साथ में समझ लिया है। Thanks for watching English Educare Desk. Please like this video and subscribe my channel to get more videos like this.